तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज के इस सेशन में। इस सेशन में सर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। फाइव टू टेन मिनट्स लगेंगे, but make sure you are giving full attention in this video. Clear है? क्लियर है सर। हम ऐसे सेवन हंड्रेड फाइव करते थे सर। सेवन हंड्रेड फाइव किसकी बात करता था? Modification to auditors opinion. जब भी हमें अपना ओपिनियन मॉडिफाई करना होता था, यानी डिस्क्लेमर, एडवर्स, क्वालिफाइड, तब हम ऐसे सेवन जीरो फाइव की बात करते थे। ठीक है सर। सेवन जीरो फाइव में एक टॉपिक था जिसका नाम क्या था सर? Limitation on scope. ओ, अब सर ये लिमिटेशन ऑन स्कोप वाला जो टॉपिक था ये कहता क्या था? ये बेसिकली कहता था ऑडिटर को सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं मिला। तो जब भी आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस ना मिले, आपको इसका इंपैक्ट देखना होता था। सर इंपैक्ट का क्या मतलब है? अगर तो इसका इंपैक्ट मटीरियल है बट परवेसिव नहीं, अगर तो इसका इंपैक्ट मटीरियल है बट परवेसिव नहीं, तो बताओ कौन सा ओपिनियन आएगा? बेसिक सी बात है, क्वालिफाइड ओपिनियन। इस केस में सर हम क्या करते थे, क्वालिफाइड ओपिनियन देके चलते थे। मैंने कहा वेरी गुड, बट अगर इसका इंपैक्ट मटीरियल भी है, परवेसिव भी है, तो मुझे एक बात बताओ, जब आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं मिला, मैं ऐसा तो नहीं कह सकता किसी एक आइटम का नहीं मिला, हाँ सर पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही नहीं मिला, because the impact is pervasive, आप ऐसा कह सकते हो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही नहीं मिला। तो अगर एविडेंस नहीं मिला तो बताओ कंक्लूजन किस बात का? अगर कंक्लूजन ही नहीं है तो बताओ रिपोर्ट किस बात की, ओपिनियन किस बात का? आपको तो इस केस में रिपोर्ट ही नहीं देनी चाहिए। तो सर हम सबसे पहली प्रायोरिटी पे क्या रखते थे? मैंने कहा था पहली प्रायोरिटी पे आपने रखना है विड्रॉ। हम इस ऑडिट इंगेजमेंट से विड्रॉ कर जाएंगे, हम इस इंगेजमेंट से विड्रॉ कर जाएंगे, provided it is possible, provided it is possible as per the law regulation. But अगर ये पॉसिबल नहीं है, बट अगर विड्रॉल पॉसिबल नहीं था तो क्या करते थे सर? सीधा बोलते थे ऑडिट रिपोर्ट में ओपिनियन ही नहीं देना, हम अपना ओपिनियन डिस्क्लेम कर देंगे, हम कहीं ना कहीं अपना ओपिनियन डिस्क्लेम कर देंगे। क्या इतनी सी बात ध्यान है? हाँ सर। अब आपके मन में एक छोटा सा डाउट, सर ये लॉ रेगुलेशन क्या है? ये लॉ रेगुलेशन क्या है जो कहती है विड्रॉल पॉसिबल नहीं है? तो ध्यान से समझना, एक छोटी सी बात मुझे आपको बतानी है सर। क्या सपोज आप एक ऑडिटर हो किसी लिस्टेड कंपनी के, ठीक है सर, आपको पता है ये है सर एक फाइनेंशियल ईयर जो स्टार्ट होता है फर्स्ट ऑफ अप्रैल मान लो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और ये चलेगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी five. इस तरह से फाइनेंशियल ईयर है। हाँ सर। अब अगर ये फाइनेंशियल ईयर है तो आपको पता है लिस्टेड एंटिटीज का साल भर का ऑडिट तो होता ही है, बट सेबी की रिक्वायरमेंट की वजह से, सेबी की रिक्वायरमेंट की वजह से इसका कहीं ना कहीं क्वार्टरली रिव्यू भी होता है। तो पहला क्वार्टर कब कंप्लीट होता है सर? पहला क्वार्टर कंप्लीट होता है थर्टीएथ ऑफ जून ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। तो सेबी कहता है अगर आपने इस क्वार्टर के, अगर आपने इस क्वार्टर के 45 डेज के अंदर अंदर रिजाइन कर दिया, मान लो आपने इस क्वार्टर के 45 डेज के अंदर अंदर रिजाइन कर लिया, तो आपको रिजाइन करने से पहले, आपको रिजाइन करने से पहले इस क्वार्टर की लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट देनी पड़ेगी। तो मान लो अगर कोई ऑडिटर है जो विद इन 45 डेज रिजाइन कर रहा है, तो उसको कहीं ना कहीं क्वार्टर वन की रिपोर्ट देनी पड़ेगी, ठीक है सर। बट अगर उसने क्वार्टर के एंड से मान लो 45 डेज से ज्यादा हो गए, मान लो कहीं ना कहीं 45 डेज से ज्यादा हो गए, तो क्वार्टर वन के साथ साथ 45 डेज तक तो यहां तक थी लिमिट, बट अगर 45 डेज से ज्यादा हो गए तो आपको क्वार्टर टू की भी रिपोर्ट देनी पड़ेगी। तो फॉर एग्जाम्पल सपोज समझते हैं, अगर एक ऑडिटर है जिसने कहीं ना कहीं रिजाइन किया सर लिमिटेड रिव्यू एंगेजमेंट से, मान लो टेंथ ऑफ जुलाई 2024, उसने कहीं ना कहीं टेंथ ऑफ जुलाई 2024 को रेजिग्नेशन डाली, आप मुझे बताओ कौन से क्वार्टर की रिपोर्ट देगा? क्या ये क्वार्टर वन की देगा, टू की देगा, थ्री की देगा, फोर की देगा, किसकी देगा? सर टेंथ ऑफ जुलाई अगर हम देखें, एंड ऑफ द क्वार्टर है थर्टीएथ ऑफ जून, ठीक है सर। यहां से कितने दिनों में इसने रेजिग्नेशन डाल दी? ही रिजाइंड विद इन 10 डेज, कहीं ना कहीं 10 दिन के अंदर अंदर इसने रिजाइन कर दिया, तो क्या ये 45 डेज की लिमिट में आ गया? आंसर इज यस। तो इसको सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन की रिपोर्ट देनी पड़ेगी, ठीक है सर। एग्जाम्पल वन तो क्लियर है। अब लेते हैं एग्जाम्पल टू। मान लो ये जो डेट ऑफ रेजिग्नेशन है, this date of resignation is eighteenth August, eighteenth August 2024, 15 अगस्त को इसने पतंग उड़ाई, 18 अगस्त को कहता है मैं खुद ही उड़ जाता हूं, मैं एंगेजमेंट को छोड़ के खुद ही उड़ जाता हूं, मैं रिजाइन कर देता हूं। अब मुझे बताओ 18 अगस्त कितने दिन है from quarter one? Sir quarter one जो था वो थर्टीएथ ऑफ जून तक था। जो आपका क्वार्टर टू है ये कब तक होता है? ये होता है थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं इसने क्वार्टर वन के बाद जुलाई के कितने दिन हो गए? सर जुलाई के हो गए 31 डेज। अगस्त के कितने हो गए? मैंने कहा अगस्त के भी हो गए 18 दिन। इसने 49 डेज के बाद रिजाइन किया है। हाँ, क्या ये मोर देन 45 डेज है? हाँ सर, हाँ, ये मोर देन 45 डेज है। तो इस केस में इसको क्वार्टर वन की तो रिपोर्ट देनी ही देनी पड़ेगी, और जो नेक्स्ट क्वार्टर है दैट इज क्वार्टर नंबर 2, दोनों की ही रिपोर्ट इसको देनी पड़ेगी, दोनों की ही रिपोर्ट इसको देनी पड़ेगी। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। अब मैं एक एग्जांपल और लेता हूं, आप मुझे लॉजिकली बताना, ठीक है सर। एक ऐसा ऑडिटर है, एक ऐसा ऑडिटर है जिसने लिस्टेड एंटिटी की, लिस्टेड एंटिटी की क्वार्टर वन।
क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री, इन तीनों की लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट दी है। इसने कहीं ना कहीं क्वार्टर वन की, क्वार्टर टू की, क्वार्टर थ्री की, तीनों की लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट दी है। आप मुझे बताओ लॉजिकली, आप मुझे बताओ लॉजिकली, क्या इसको क्वार्टर फोर की भी रिपोर्ट देनी चाहिए? Answer is yes sir. जिसने 75% काम कर दिया, जिसने साल भर का 75% काम कर दिया, बाकी 25% भी करके जा। भले ही तुम अपना ओपिनियन डिस्क्लेम करो, हमको फर्क नहीं पड़ता, बट 25% के लिए हम अलग से तो किसी को नहीं बुला रहे, 25% के लिए हम अलग से तो किसी को नहीं बुला रहे। तो इसका कर्तव्य बनता है कि सर ये क्वार्टर फोर की भी रिपोर्ट दे और पूरे साल के जो ऑडिट है और जो पूरे साल का ऑडिट रिपोर्ट है, फुल फाइनेंशियल ईयर की जो ऑडिट रिपोर्ट है, वो भी इसको देनी पड़ेगी। ये इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से पीछे नहीं हट सकता। क्या ये बेसिक सी बात समझ आती है? हाँ सर, ये बेसिक सी बात समझ आती है। तो सारे के सारे बच्चे फटाफट आ जाओ प्रोविजन पे। सर ये क्या है? ये है सेबी के प्रोविजंस, जो लॉ रेगुलेशन है, जो कहीं ना कहीं रेजिग्नेशन को रोकता है, जो कहीं ना कहीं रेजिग्नेशन को रोकता है और बोलता है रिजाइन करने से पहले रिपोर्ट देके जाना। तो ये एप्लीकेबल है मोस्टली फॉर लिस्टेड एंटिटीज। तो देखो क्या कहता है, अगर ऑडिटर रिजाइन करता है विद इन 45 डेज, यहां पे लेस देन नहीं, it should be within. अगर ऑडिटर रिजाइन करता है within 45 days from the end of quarter, तो बिफोर रेजिग्नेशन उसको उस क्वार्टर की लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट देनी पड़ेगी। But sir if it is more than 45 days, अगर ये 45 डेज से ज्यादा हो गए तो पिछले क्वार्टर की तो दो गई, अगले क्वार्टर की भी देना, दोनों क्वार्टर की आपको रिपोर्ट देनी पड़ेगी। यानी बिफोर रेजिग्नेशन आपको इश्यू करनी ऑडिट या limited review report for such quarter as well as the next one. और अगर किसी ने, अगर किसी ने पहले तीन क्वार्टर की एलआर रिपोर्ट दी है तो उसको audit report for full year देनी ही देनी पड़ेगी बिफोर रिजाइनिंग। ये बेसिक सी बात आप ध्यान रख के चलेंगे। तो यही एग्जांपल मैंने अभी आपके साथ क्लियर किया था। अगर एक ऑडिटर रिजाइन कर रहा है एटीन्थ अगस्त को, तो eighteenth August is 31 plus 18, 49 days. कहीं ना कहीं it is more than 45 days from end of Q one. So इसको एलआर रिपोर्ट देनी है क्यू वन की भी, क्यू टू की भी, दोनों की दोनों की देके चलेगा। क्लियर है? क्लियर है सर। अब icai ने सर एक अनाउंसमेंट डाली, क्या बहुत लॉजिकल अनाउंसमेंट है, अगर आप नहीं भी पढ़ते तो भी आपको ये बेसिक बात कॉमन सेंस के रूप में समझ आ जाती है। सर देखो क्या कहता है, अगर आज मैं किसी कंपनी से रिजाइन करता हूं, आपको पता है मुझे एक फॉर्म फाइल करना पड़ता था, सेक्शन 140 सब सेक्शन 2, ये जो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा रहेगा, इसमें क्या था सर, जब भी ऑडिटर रिजाइन करता है इसको 30 डेज के अंदर अंदर, 30 डेज के अंदर अंदर from the date of resignation इसको फाइल करना पड़ता है ए डी टी थ्री, मैं हो गया फ्री। ए डी टी थ्री मैं हो गया फ्री सर, किसके साथ? कंपनी के साथ।
आरओसी के साथ, प्लस अगर ये गवर्नमेंट कंपनी है, प्लस अगर ये गवर्नमेंट कंपनी है तो गवर्नमेंट कंपनी के केस में ये आप सी एंड एजी को भी बताते हो एंड एडीटी, एडीटी 3 में आप रीजंस बताते हो। What are your reasons for resignation? तो मुझे बताओ क्या रीजन डिटेल में होने चाहिए, क्या रीजन डिटेल में होनी चाहिए? बस मैं वन लाइनर लिख दूं, due to professional reason. Sir reason detail में होने चाहिए। इसी चीज को icai ने क्लैरिफाई किया। तो देखो क्या कहता है, ICAI has made an announcement that auditors of unlisted company, जो भी अनलिस्टेड कंपनी के ऑडिटर हैं, दे शॉल नॉट मेंशन कि हमने किसी प्रोफेशनल रीजन की वजह से रिजाइन किया। क्लियरली बताओ, क्लियरली बताओ, बातें मत घुमाओ, सुनो ना, सीधा पॉइंट पे आओ ना। तो ये कहता है क्लियरली बताओ क्या रेजिग्नेशन का रीजन था जो भी आपने रेजिग्नेशन लेटर कंपनी को इशू किया। So you can not say professional reason, you need to clearly state your reason before resigning from the company. तो ये एक छोटा सा पॉइंट था जो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है आपको कंसीडर करके चलना चाहिए विद एस ए 705। तो जब भी आप एस ए 705 पढ़ो, आप इस पार्ट को रेफर कर लेना कि सर ऐसा कौन सा लॉ रेगुलेशन है, ऐसा कौन सा लॉ रेगुलेशन है जो हमें रेजिग्नेशन से रोकता है। तो यही एक छोटा सा लॉ रेगुलेशन है जो आपको रोकता है, ठीक है। I hope the things are crystal clear to you. एक एग्जांपल और कंसीडर करके चलना। सपोज एक ऑडिटर है, ठीक है सर, इसका जो डेट ऑफ रेजिग्नेशन है ये है सेवनटीन्थ नवंबर 24। अब मुझे बताओ सेवनटीन्थ नवंबर 24 के केस में क्वार्टर वन कब कंप्लीट हो गया सर? थर्टीएथ ऑफ जून। तो इसकी रिपोर्ट तो इसने दे दी, ठीक है सर। जो क्वार्टर टू है वो कब कंप्लीट हुआ? थर्टीएथ ऑफ सितंबर, ठीक है सर। क्या क्वार्टर टू की इसने रिपोर्ट दी? आंसर इज नो, अभी तक इसने क्वार्टर टू की रिपोर्ट नहीं दी है। तो मुझे बताओ क्वार्टर टू से कितना टाइम बीत गया सर? क्वार्टर टू से बीत गए, आप मान लो क्वार्टर टू कंप्लीट होता है थर्टीएथ ऑफ सितंबर को, ठीक है, तो 31 डेज ऑफ अक्टूबर बीत गए प्लस 17 डेज ऑफ नवंबर बीत गए, तो यहां पे भी 48 डेज हो गए, which is more than 45 days. कहीं ना कहीं मोर देन 45 डेज फ्रॉम क्वार्टर हो गए। अगर मोर देन 45 डेज हो गए तो इसको क्वार्टर टू की रिपोर्ट तो देनी पड़ेगी। हाँ सर, क्वार्टर टू की रिपोर्ट तो देनी ही पड़ेगी। प्लस क्या मैं कह दूं क्वार्टर थ्री की भी रिपोर्ट देनी पड़ेगी? Answer is yes. अब अगर इसको क्वार्टर वन की रिपोर्ट ये दे चुका है, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री की रिपोर्ट अब ये देगा, तो मुझे बताओ क्या लगे हाथों इसको पूरे साल के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, जो पूरे साल के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, अब इसको इसकी भी ऑडिट रिपोर्ट देनी पड़ेगी। आंसर इज यस, इसकी भी ऑडिट रिपोर्ट देनी पड़ेगी। तो लॉजिकली 45 डेज से ज्यादा होते ही सिर्फ क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री नहीं ऐड हुए, कहीं ना कहीं इसको पूरे साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे भी ऑडिट रिपोर्ट देनी पड़ेगी। ये बेसिक सी बात आपने और समझ के चलनी है, ये बेसिक सी बात आपने और समझ के चलनी है। तो दोस्तों that's all. I hope all the concepts are crystal clear to you. If yes, do give me a thumbs up in the comment section. बाकी तो यूं ही खुशी-खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे, लगे रहो।